इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर संतस्वामियों के सानिध्य में ग्रामिन पा रहे हैं प्रवचन लाव आपसे मंधे दूर करने का सबसे अच्छा मार्ग है संवाद जब हम आपस में संवाद बंद कर देते हैं तो दूसरे लोग इसका लाव इखा जाते हैं और वै कभी एक नहीं होने देतें इसलिए अपनी चेतना का स्वर जगाने के लिए आपस में में जोड बढ़ाते हुए संवाद करें बाचीत करें हसे गाएं इससे ही प्रेम भाव जागरुत होगा तोला अगस्त से प्रारंग हुए सेहा यात्रा की दौराद स्वामी हरियो मानंद वे अन्यसंत ग्रामिनों के साथ बस्तियों में पहुँचकर भेद भाव मिटाने के लिए आश्री वर्चन करदान कर रहे है गुरुवार्कुस ने यात्रा उन से प्रारंग होकर राइबिडपुरा बेजापुरा रोम चीची बरूड होकर निमुगर और नवलपुरा पहुँची जरान गाओ के सरपंच्वे पटेल सहे विद्जन तथा जन अभियान परिशत की नवांकुर संस्कृति ही नहीं भाव भी अपनाने लगे है स्वामी श्री आनंद ने ग्रामिनों से कहा कि आज हम हमारी संस्कृति छोड़कर दूसरी संस्कृति अपना रहे है लेकिन सिर्फ संस्कृति ही नहीं इसी कर सहारे हम भाव भी अपना रहे है हमें सूर्य के समान वहवार करना चाहिए जो किसी के साथ भेद भाव नहीं करता महा पुरुशोवे करांती कारियों ने देश पनाया है फिर क्यों हम एक दूसरे से भेद भाव रखे चुआ चुट और भेद भाव को समाप करने के उद्देश से निकाली जा रही स्नेह याप आँचिले की कसरावद तैसीर के ग्राम बाड़ी पहुंची यहां संतो का पुछपो से स्वागत दिया गया संतो दूरा ग्राम वासियों को भेद भाव खतम कर एक पासे रहने का संदेश दिया गया इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहे इंडियन टीवी नियूज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस लीजियों को शेयर ज़रूर कीजिए धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेट फर